हाँ जी दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं आप? मैं तो आज बहुत खुश हूँ और आज वीडियो की शुरुआत करने के पहले, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ, ग्रैटिट्यूड पे करती हूँ उन सभी का जिसने कम्युनिटी पोस्ट में मेरे अवार्ड वाली पिक पर मुझे ब्लेसिंग्स दी, कॉन्ग्रेचुलेट किया। दोस्तों, ये पिक लगाने का अर्थ ये नहीं है कि मैंने कोई बड़ी चीज़ अचीव करी है। यस, ये बात सच है कि मैंने ही कहा था कि बहुत कुछ बड़ा मिलने वाला है। आप लोगों की तरह मेरी भी शुरुआत हो गई है, लेकिन literally gratitude, total gratitude to all of you. मैं लिटरली एक इंटेंशन सेंड कर रही हूँ कि मेरे इस प्रोजेक्ट में जिन जिन लोगों ने मुझे डोनेशंस दिए थे इस प्रोजेक्ट की कामयाबी के लिए, ये सारा का सारा श्रेय आपको जाता है। और बिल्कुल इस डोनेशन के बदले आपकी जो भी कर्मा है लाइफ में वो कटें और आपको ढेर सारी success, growth, positivity and reunion प्राप्त हो। बल्कि सिर्फ इतना ही नहीं, आज तक आप लोगों ने जिस पर्पज़ से भी, चाहे पीडियाट्रिक चाइल्ड कैंसर के लिए डोनेशन दिया, चाहे सेव गर्ल चाइल्ड की डोनेशन दिया, या या मुझे ऐसे ही <laughs> आपके घर में कभी बर्थडेज़ होता है, आपके डी एम का बर्थडे होता है, आप लोग एक एक विजडम मुझसे आ, मेरी विजडम के आ, के लिए जो आप लोग जो डोनेट करते हो, जो देते हो, आज तक मैंने कभी नहीं कहा। आज मैं पहली बार इंटेंशन सेट कर रही हूँ कि उन सभी के कर्मा, आप सभी के कर्मा ज़रूर कटें और आपको ढेर सारी सफलता, सभी को सफलता प्राप्त हो, सभी को उनका divine यूनियन प्राप्त हो, या या Universe ने जो बेस्ट आपके लिए प्लान किया हो वो आपकी लाइफ में बिल्कुल घटित होए। ये मेरी दिल से शुभकामना है उन सभी के लिए, क्योंकि मैं लिटरली I am feeling कि जो भी प्राप्ति मुझे हुई है ये उसका पूरा का पूरा श्रेय Universe के बाद सिर्फ आपको जाता है। तो मेरा मुझे आपको ग्रेटिट्यूड पे करना बनता ही है। और जिन लोगों ने मुझे शुभकामनाएं दी है उनका बहुत सारा बहुत सारा आभार। जिन जिन ने डोनेट किया है उनको तो बहुत ही ज़्यादा, मतलब I am speechless, मेरे पास आज वर्ड नहीं है आपको ग्रेटिट्यूड पे करने के लिए। बस दिल से ढेर सारी दुआएं बस आपके लिए निकल रही हैं। और ये सफ़र की सिर्फ शुरुआत है, हमें आगे बहुत आगे तक जाना है, बहुत बड़े बड़े काम करने हैं, बहुत बड़े पर्पस के लिए हम लोग इस जर्नी पे आए हैं। पहले ये पर्पस मैं अकेले कर रही थी, अब आप लोग मेरा हाथ थाम रहे हो और हमें बहुत बिग पर्पस तक, जैसे बहुत बड़ा मिलने वाला है उसी प्रकार बहुत बिग पर्पस तक पहुंचना है। बट अब मैं अकेले नहीं पहुंच सकती, आप लोगों का साथ मुझे चाहिए और हम सब मिल के उस बड़े पर्पस तक पहुंचेंगे।
सिर्फ यूनियन को अपना इंटेंशन मत बनाइए। देखिए, अगर आपकी इंटेंशंस ऑथेंटिक हैं, ऑनेस्ट हैं, डिवाइनली गाइडेड हैं, ठीक है, तो आपकी जीत तो पक्की है। और बस यही मेरा सीक्रेट है। बहुत लोगों ने मुझे कमेंट में कहा कि ma'am you are really a strong women, hard working women, this and that everything. एक ही सीक्रेट है कि I am authentic with myself, I am honest with my God, और कुछ नहीं। कोई भी कोई कोई भी ऐसा इंटेंशन नहीं है, कोई भी नेगेटिव इंटेंशन नहीं है कि you know बस soul purpose, my soul purpose, my soul mission, इतना ही। साथ ही साथ इससे मुझे याद आ रहा है कि जो मेरे सन का जो channel है, आप में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, एंड अगेन मैं इसके लिए भी आपको ग्रेटिट्यूड पे करती हूँ। एक्चुअली मैं ये जो channel को मैं देख रही हूँ, जिस हम लोग हम लोगों ने इसको बड़े इंटेंशन के साथ एक इंटेंशन सेट किया था कि ज़रूरतमंद लोगों तक ये channel पहुँचना चाहिए, कि जो लोग कोचिंग्स नहीं ले सकते हैं बड़े बड़े या एकदम से उनको प्रॉब्लम आ रही है तो they can use the lessons. और मुझे लगातार बहुत सारी सिंक्रोनिसिटीज़ हो रही है, इलेवन इलेवन की, थ्री सिक्स नाइन की, triple two, triple five, triple three, इस प्रकार से। तो मैंने ये अश्योर कर लिया कि literally this is again a divinely guided channel. ये Universe का, today I realise, I confirm कि एक Universe का ऑर्डर है कि आपको, आप सभी को वो channel इसलिए सब्सक्राइब करना है क्योंकि आपको आपके जो ग्रुप्स होते हैं, अपने व्हाट्सएप के ग्रुप्स या आपके फ्रेंड्स या कलीग्स, जहाँ ऐसे बच्चे हैं, उन सब तक ये वीडियोस पहुँचाना है, शेयर करना है। This is again one of the sole purpose. ठीक है, चलिए अब बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, मैं बहुत ज़्यादा लंबी अपनी बात नहीं करूँगी। रिसेंटली मैंने बात की थी सेंट जर्मन के बारे में। ये वीडियो को आज आपके सामने लाने का पर्पस ये है कि स्टार गेट पोर्टल खुला हुआ है। इस वक्त आप सभी लोग एक हैवी एनर्जी को इस वक्त एक्सपीरियंस कर रहे हो, एक थोड़ा सा टेंशन वाली एनर्जी को, चेजिंग वाली एनर्जी को, या थोड़ी सी मैनिपुलेटिव या नेगेटिव एनर्जी को आप एक्सपीरियंस कर रहे हो। और अगर आपको याद है कि सेंट जर्मन का जो मैंने बताया था वॉलेट फ्लेम meditation के बारे में, तो this is सब सबसे इम्पॉर्टेंट, ये बेस्ट है आपकी इसी लो वाइब्रेशन एनर्जी को transmute करने में, पॉजिटिविटी में। ठीक है, अब पूरा डिटेल आप Divine Feminine से सुनेंगे, बहुत ही अच्छा डिस्क्राइब किया हुआ है। उनको भी ढेर सारी ब्लेसिंग्स दीजिए और अपना ध्यान रखिए। Love you all, God bless you all.
हाय, I hope आप सब ठीक हैं। आज का टॉपिक है the violet flame of Saint Germain. So so, uh, अगर आपको याद हो, uh, कुछ टाइम पहले मैम ने एक वीडियो शेयर किया था about using violet flame by invoking Saint Germain, Archangel Michael and Archangel Zadkiel. तो आज थोड़ा सा और हम डिटेल में डिस्कस करेंगे that what is exactly the violet flame of Saint Germain और हम उसे as a spiritual tool for transmutation कैसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो सेंट जर्मेन, पहली बात let's discuss कि सेंट जर्मेन कौन है। अगर आप लोगों को, काफ़ी लोगों को पता होगा that he is an ascended master and he is the keeper of seventh ray और violet flame. I mean light ray अगर आप देखें, अगर आप एक प्रिज्म से लाइट रे को पास करें या रेनबो में देखें तो उसके सेवन कलर्स होते हैं। ठीक है, and each colour, each frequency has a specific significance. Okay, और उसमें से the keeper of the the in charge of the violet frequency, आप ऐसा बोल सकते हैं, is Saint Germain. Okay, so वो एक असेंडेड मास्टर है and also a very important ascended master who is one of the in charge, या आप बोल सकते हैं director for this age of transformation from Pisces to Aquarius हमारे प्लैनेट अर्थ के लिए। Like there are many ascended masters, but he is also one of the major ascended master who is helping the humanity in this transformation. Okay, so Saint Germain के बहुत सारे इनकारनेशंस भी रहे हैं अलग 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 एराज में to help humanity to ascend. Okay, so he is the keeper of the violet flame. I mean अगर आपको वॉयलेट फ्लेम इन्वोक करना है, so you can pray to Saint Germain to invoke that violet frequencies through you. So that we'll see in the later part. ठीक है, so it is a spiritual tool to transmute low vibration densities. Transmute यानी चेंज करना, ट्रांसफॉर्म करना, कन्वर्ट करना। ठीक है, सो काइंड ऑफ एक आपका Spritual वेपन है। Again it we are in a spiritual warfare जहाँ पे it is a fight or a war between the low frequencies and the high frequencies. So you can use it as a tool to uh, to just uh, change the uh, low densities एक higher vibration में। Okay, it is a um, flame of alchemy used for transmuting disease, low energy and experience. अब जब हम बात करते हैं कि नेगेटिविटी या low density, so what does that exactly mean? उसका मतलब is not just like आपके फियर्स या आपके जो uh, बाकी लो वाइब्रेशन uh, या आपका ईगो है, that also as well as जो आपकी फिजिकल डिजीजेज हैं या आपके किसी के साथ रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स हैं या आपका कोई रिपीटेड पैटर्न्स हैं या some experience that you want to transform into your highest timeline, so you can use violet flame for that also. ठीक है, अब ये वॉयलेट फ्लेम वर्क कैसे करता है, थोड़ा सा अगर हम थ्री डी में आके एक फिजिक्स के टर्म्स में समझे कि how is violet flame so important या ये वर्क कैसे करता है। So out of all the light, जैसे रेनबो का अगर आप सेवन रेज देखें, ठीक है, तो उसमें वॉयलेट लाइट की सबसे छोटी वेवलेंथ होती है। It is just physics for two minutes, so if you do not connect to this that's okay, but uh, somebody who has like more of a logical interest कि how does this violet frequency work, uh, maybe for them. तो अगर वेवलेंथ uh, सबसे ज़्यादा शॉर्ट है एक लाइट uh, की, उसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हाई रहता है एक विजिबल स्पेक्ट्रम में, और frequency is directly proportional to energy, यानी अगर वॉयलेट फ्लेम का फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट है that means उसमें एनर्जी हाईएस्ट है, और अगर एनर्जी ज़्यादा है that means even physical matter को चेंज करने की उसमें कैपेसिटी ज़्यादा है, ठीक है। सो, अगर लाइट रे को हम सेवन कलर्स में ब्रेक करें, अगर आप रेनबो में भी देखें तो वॉयलेट कलर एज में रहता है, like it is a bridge between visible and non visible light spectrum. मतलब कई तरह की लाइट रेज या फ्रीक्वेंसीज हमारे आसपास है, बट हमारी ह्यूमन आइज बहुत ही लिमिटेड फ्रीक्वेंसीज को देख सकती है। It is very very limited जो हमें जो विजिबल स्पेक्ट्रम है। और वायलेट लाइट एक तरह का ट्रांसफॉर्मेशन फ्रीक्वेंसी रहता है visible to non visible area में। सो, जैसे ये एक Spritual टूल है या एक it is not a real flame. Violet flame एक Spritual फ्लेम है, जैसे that is a bridge between the physical realm और आपका जो Spritual वर्ल्ड है उन दोनों के बीच का एक तरह का ब्रिज है जो हमारा ये Spritual वायलेट फ्लेम है। और ये हमारे चार लोअर बॉडीज़ में वर्क करता है, या जो ऑरा के इनर फोर लेयर्स हैं। एथरिक बॉडी यानी जो हमारा रूट चक्रा से करस्पॉन्ड करता है, तो it can help us transmute जो फिजिकल बॉडी की इलनेस है that is connected to root chakra या किसी भी तरह का imbalance. It works on our emotional body that is connected to the sacral chakra, ठीक है, that is your emotions या नेगेटिव फीलिंग्स या जो भी आपके मूड स्विंग्स रहते हैं, it can all help to transform these negativities. Mental body that corresponds to your solar plexus chakra, जहाँ पे हमारा पावर या repetitive thought patterns, depression, anxiety, egoic patterns, implants, psychic attacks होते हैं in our mental body. Again it can be used to protect and transform these low density aspects हमारी मेंटल बॉडी के। And the astral body that is connected to the heart chakra, which is a link between spiritual and physical uh, realm, which is mostly responsible for the leaky aura also, ठीक है। सो ये um, violet flame it works on your uh, lower four chakras और या जो आपका फोर लोअर बॉडीज है या ऑरा के जो चार इनर लेयर्स हैं उस पर वर्क करता है। But it it can work beyond also. Basically आप इसको किसी भी चीज़ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए इन्वोक कर सकते हैं, ठीक है। सो वॉयलेट फ्लेम जब हम इन्वोक करते हैं या ऐसा इमेजिन करते हैं कि हम एक वॉयलेट फ्रीक्वेंसी से सराउंडेड हैं, ये वॉयलेट फ्लेम या वो जो वॉयलेट फ्रीक्वेंसीज रहती हैं वो हमारे बॉडी या सेल के एक एक बॉडी के या एक एक सेल में जाएगा, एक एक एटम में जाएगा, हमारे इमोशंस के, सबकॉन्शियस माइंड और मेमोरी के, एंड then वहाँ से वो अपना वर्क करना स्टार्ट करता है। वहाँ से it will actually start working on the dense energies, उसको transmute करने के लिए, ठीक है। और ये वर्क कैसे करता है, अगर again going back to your school time, if you remember, आपके फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा कि atoms are mostly empty spaces, ठीक है। उसमें आपके इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स रहते हैं, बट ओवरऑल अगर आप टोटल कॉम्पोजिशन देखें एक एटम का तो उसमें निन्यानवे परसेंट खाली जगह रहती है, ठीक है। एंड उसका मोस्टली वेट एटम के न्यूक्लियस में रहता है, ठीक है। सो जो जितना भी एम्प्टी स्पेस रहता है एटम का between those protons and electrons, that is where जहाँ पे आपका नेगेटिविटी स्टोर होता है। The dense energies आपकी बॉडी, फिजिकल बॉडी में या आउटर बॉडी में वो डेंस एनर्जी स्टोर होती हैं, जिससे डिजीजेज होती हैं या हमें लो वाइब्रेशन इमोशंस फील होंगे, ठीक है। सो uh, जितनी भी हमारी नेगेटिविटी है, कर्मा है, डेंस एनर्जीज हैं, या जो वाइब्रे जो इन इलेक्ट्रॉन्स के वाइब्रेशन को स्लो कर देता है एक एटम में, that is all stored in our four lower bodies, ठीक है। So again and violet flame क्या करता है कि अगर मैं ऐसा इंटेंशन सेट कर रही हूँ, ठीक है, कि I am in my auric body या मैं अपनी लाइट बॉडी में हूँ and I am allowing this violet flame to penetrate through my body, ठीक है, through my all sorts of body, like my spiritual body, mental body, emotional body and physical body, तो ये वॉयलेट फ्लेम जाके नेगेटिव एनर्जी को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करने लगता है, ठीक है। अगेन यहाँ पे एक स्ट्रिंग थियरी का भी आप एग्जांपल दे सकते हो कि इवन इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स को भी साइंटिस्ट ने फर्दर ब्रेक किया है और भी ज़्यादा सब एटॉमिक पार्टिकल्स में, एंड they found out कि they are also, electrons are also made of strings, ठीक है। And these strings are nothing but the vibrate vibrating energies, ठीक है। सो हमारे आसपास कुछ भी इवन जो सॉलिड चीज़ें भी हम देखते हैं, everything is the condensed form, यानी hardened form of vibrating energy. Okay, so basically everything is energy. इसका कहने का ये मतलब है कि इवन इलेक्ट्रॉन का भी एक छोटा part is a vibrating energy. So ये violet flame has the capacity कि वो उस वाइब्रेशन को जाके इम्पैक्ट करे and it converts that vibrating string into a higher frequency, ठीक है। So that basically it is a tool कि वो किसी के भी वाइब्रेशन को रेज करके it can convert it into a higher frequency, ठीक है। सो, जैसे एक if I set the intention कि मेरी बॉडी में या कहीं भी हर एक एटम में वॉयलेट फ्लेम पेनेट्रेट कर रहा है, ठीक है। So what it will do is वो एक तरह से जो नेगेटिव एनर्जी है बीच के गैप में, uh, हमारी बॉडी या हमारे सेल के गैप में जितनी भी नेगेटिव एनर्जी स्टोर है उसको ब्रेक डाउन करके उसे पॉजिटिव एनर्जी में कन्वर्ट करता है। It will raise the vibration of your cells और एटम्स, ठीक है।
एक तरह के डिटर्जेंट जैसा कि वो सारा नेगेटिविटी या डर्ट वॉश ऑफ कर देगा आपके बीइंग से, आपके इमोशन से, आपकी और एक बॉडी से, और इस, उसको पुल करेगा हायर फ्रीक्वेंसी में, ठीक है। सो एंड uh, अगर आपने देखा कि जो इनविजिबल स्पेक्ट्रम है एनर्जी uh, का, उसके भी कई सारे यूज़ है। जैसे ultra violet light even hospitals में यूज़ होती है डिसइंफेक्शन के लिए, या अगर आप दूसरी लाइट्स भी देखें कि X-rays is again not visible, but then it is use to generate your X-ray photographs, right. And then बाकी आपका माइक्रोवेव है, it will again penetrate through the through the atoms of our food जब हम माइक्रोवेव में खाना रखते हैं, okay, and that will again raise the vibration of the the tiny particles of the food, और the food will start getting heated up, ठीक है। That is how the waves work कि वो इवन सब एटॉमिक पार्टिकल में जाके लेवल uh, पे जाके एक मैटर को चेंज करने की कोशिश करता है। जो हमारे साउंड वेव्स है, for example the power of the sound waves is, अगर मैं इवन पिरामिड्स की बात करूँ, so the technology they used to build the pyramids was creating sound at a particular frequency that will actually lift the uh, heavy जो आपके stones हैं, and it will start placing them on top of other. So जो हमें uh, normal three D में पढ़ाया गया कि people used to pull that stones is not very correct, but the technology of the sound like at a particular frequency हम even uh, जो matter है उसका weight चेंज uh, कर सकते हैं, उसे लिफ्ट कर सकते हैं या सॉलिड चीज़ों को भी शिफ्ट कर सकते हैं। Um, and all these technologies were known to mankind, but somewhere it is not totally forgotten, and uh, हम इस तरह के जो फ्रीक्वेंसीज uh, का पावर है उसे अब यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। uh, बहुत सालों तक जो वॉयलेट फ्लेम का नॉलेज है, it was given to only very few people, जिनको प्रीस्ट या जो भी हायर अथॉरिटी के लोग हैं उन्हें लगता था कि they are spiritually capable of handling that knowledge. But in in the age of Aquarius, जो हमारा एक्वेरियस uh, का एज है या जो फाइव डी का एज है, in this the knowledge is not restricted एक पर्टिकुलर कोई इल्यूमिनाटी ग्रुप के लिए या एक रिस्ट्रिक्टेड ग्रुप के लिए ही सिर्फ Spritual नॉलेज नहीं है। It is for all of the mankind, जिसको हम हमारे ही लाइफ को बेटर बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। So violet flame can only be used for good intentions, okay. We can not use it for any negative intentions और negative purpose, as it is a very angelic frequency, higher divine frequency, so it has to be used only for good purpose. अब सेंट जर्मेन ने एक काइंड ऑफ डिक्री दी है या एक मंत्र दिया है, आप समझ लीजिए कि हम ये रिपीट कर सकते हैं अपने माइंड में that I am a being of violet fire, I am the purity God desires, ठीक है। सो uh, अब वायलेट फ्लेम को इन्वोक कैसे करना है, तो आप दो मिनट meditation में uh, जाइए और आप इंटेंशन सेट करिए कि again you are in the astral realm, या जो भी आपका मेडिटेटिव एरिया आप इमेजिन करते हैं कि आप एक वाइट लाइट में, वहाँ पे आप सेंट जर्मेन को इन्वोक कर रहे हैं।
And Saint Germain is helping you, या आपके अंदर वॉयलेट फ्लेम को इन्वोक कर रहा है थ्रू your crown. ये वॉयलेट फ्रीक्वेंसीज एंटर कर रही है आपकी बॉडी में, ठीक है। एंड कुछ टाइम के लिए आप इंटेंशन अगेन सेट कर सकते हैं that this violet flame is penetrating through every cell of your body, every every area of your chakras, and it has started its work. वो जितनी भी uh, जितनी भी नेगेटिविटीज़ है आप एक स्टोन जैसे या पत्थर जैसे इमेजिन करिए और वो एक एक को एकदम एटॉमिक uh, लेवल पे ब्रेक कर रहा है, ठीक है। एंड uh, आपसे और एक बार आपने बहुत देर तक वॉयलेट फ्रीक्वेंसीज ले ली हैं, so you can actually imagine कि आप एक पोर्टल बन गए या एक गेटवे uh, बन गए जहाँ से वॉयलेट फ्लेम uh, निकल के आपके आसपास के एरिया में और प्लानट में स्प्रेड हो रहा है। Okay, and when you invoke this, उससे पहले आप Archangel माइकल का प्रोटेक्शन ले सकते हैं when you are actually healing yourself using the violet flame, ठीक है। So again set intention and imagine yourself surrounded in violet light frequencies. और आप, आप और आप उसके पहले एक गोल्डन बबल का इंटेंशन सेट कर सकते हैं that will protect you जब आप हीलिंग ले रहे हैं, और उसके अंदर ये वॉयलेट फ्रीक्वेंसीज से आप अपने आप को हील कर रहे हैं, ठीक है। And imagine violet frequencies penetrating through every atom of your body and burning dense energy into white golden, मतलब ये डेंस एनर्जी कन्वर्ट होकर गोल्डन फ्रीक्वेंसीज या वाइट वाइट फ्रीक्वेंसीज में कन्वर्ट हो रही है। Okay, and again it is not just this, but अगर uh, आपको कोई एक्सपीरियंस में भी आप वॉयलेट फ्लेम इन्वोक कर सकते हैं। सपोज आपको ट्रेन से ट्रैवल करके एक दूसरी सिटी तक जाना है, ओके, एंड you want कि uh, बीच में कोई रुकावट ना आए या कोई टफ सिचुएशन ना आए, तो आप प्रेयर में you can literally imagine कि वो पूरा रास्ता आप ट्रेन में बैठ रहे हैं, ट्रेन से ट्रैवल करके दूसरी सिटी तक जा रहे हैं, एंड that entire experience जो आपका जर्नी का रहने वाला है that is covered in the violet flame. Like हर जगह वॉयलेट फायर जल के जो भी ब्लॉकेजेस आने वाले हैं उसको बर्न कर रहा है, ठीक है। So basically violet flame can be use for transmutation, यानी आप ये प्रेयर में बोल सकते हैं कि convert my ego into divinity, ठीक है। जितना भी मेरे अंदर हेट्रेड है convert it into love, okay, convert all negative thoughts into positive thoughts, ठीक है, और फियर्स इनटू ब्रेवरी, ठीक है, all guilt shame into a higher frequency of knowing, convert all the repeated patterns या belief systems into my highest timeline. ऐसे ऑपोजिट्स uh, के लिए आप इंटेंशन सेट कर सकते हैं, like for opposite experiences. So transmutation या एल्केमी का मतलब है ऑपोजिट चीज़ें। लाइक इन पास्ट जो हमारे असेंडेंट मास्टर्स रहते थे वो uh, जो मेटल है जैसे लेड है, कॉपर है, उसको गोल्ड में कन्वर्ट कर पाते थे यूजिंग these violet flames. हमें वो नहीं करना है, but that is again a metaphor कि हमारे अंदर का जो लेड है या जो नॉर्मल मेटल है उसको हम गोल्डन फ्रीक्वेंसीज या गोल्डन एक्सपीरियंसेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। सो transmutation यानी ऑपोजिट एक्सपीरियंस में which is of a higher timeline उसमें कन्वर्ट करना है। सो मे बी रेगुलरली आप uh, थोड़ा थोड़ा टाइम निकाल के if you start Like just five minutes a day, if you start using violet flame or literally bathing in violet flame, आग बंद करके, that Saint Germain is helping you, that can help you in transmuting the energy. So होगा क्या कि आपको आपकी आउटर रियलिटी में कुछ ना कुछ सिचुएशंस ऐसी आएंगी या slowly somethings will happen that will start changing your experience, या आपके ही ऐसे एक्सपीरियंसेस uh, बाहर निकल के आएंगे जो आपके कर्मा को रिलीज uh, करने में हेल्प कर रहे हैं। तो you will have you will go through those situations. And even बहुत सारे uh, लोगों का भी ये एक्सपीरियंस है that using violet flame वो काफ़ी सारे डिजीज़ को भी हेल्दी लाइफ पैटर्न से हेल्थ में कन्वर्ट कर पाए हैं। Definitely your medical aid is the first priority, but that is how you can use this as a spiritual tool for transmutation. Okay, so I hope this helps to clarify. Thank you, take care and see you soon. Bye.